Hello and welcome back to all of you guys. आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे किसी भी नंबर का अगर factorial निकालना हो हमें यूजिंग recursion तो वो कैसे कर सकते हैं। यानी कि अगर मान लो सपोज करते हैं हम लोग फाइव का factorial हमें निकालना है तो आउटपुट क्या आना चाहिए, five into four into three into two into one, यानी कि वन ट्वेंटी। इसी तरीके से अगर सेवन का factorial क्या हो जाएगा, seven into six into five into four into three into two into one, जो कि होगा सेवन ट्वेंटी। तो कुछ इस तरीके से हमारा आउटपुट आना चाहिए। जो एन एक नंबर पुट इनपुट कराएंगे, एन एक नंबर देंगे हम लोग अपने प्रोग्राम में। अब वो हम लोग स्कैनर क्लास से भी दे सकते हैं, अगर java वाले सिंटेक्स की बात करें तो स्कैनर के हेल्प से दे सकते हैं, या पहले ही स्पेसिफाई कर सकते हैं हम लोग। ओके, तो यहाँ पे क्या करेंगे, उस नंबर को इनपुट कराएंगे, आउटपुट हमारा क्या आना चाहिए, उसका factorial आना चाहिए। तो ये प्रोग्राम हम लोग करने वाले हैं यूजिंग recursion. Recursion के हेल्प से करेंगे। बहुत ही सिंपल सा कोड होता है, बहुत ही सिंपल सा प्रोग्राम है ये, कोई ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं होता इसमें, सिंपल सा है। तो देखते हैं क्या होता है, इस कैसे करना है। सबसे पहले समझो कि recursion में होता क्या है। recursion में एक काम होता है बेस केस क्रिएट करना, अपना एक मेथड बनाना, और साथ ही साथ हमें जो भी रिटर्न कराना होता है वो रिटर्न कराते हैं। ठीक है, तो अब कैसे होगा देखो। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अपना एक मेन मेथड के अलावा जो है एक और मेथड बनाएंगे, फैक्ट नाम से मैं बना लेता हूँ, और उसके अंदर मैं इंटीजर एन नाम का पैरामीटर पास कराता हूँ। अब एन क्या है यहाँ पे, एन एक नंबर है जिसका मुझे factorial फाइंड आउट करना है, है ना। अब एन की वैल्यू अगर मान लो फाइव का हमें factorial निकालना है तो एन की वैल्यू फाइव लेंगे अपने मेन मेथड के अंदर, और उस फैक्ट में एन के जगह पे फाइव रख के, यानी कि आर्गुमेंट की वैल्यू फाइव रख के, एन की वैल्यू फाइव रख के उस फैक्ट को कॉल करा देंगे अपने मेन मेथड में। तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या कर रहा हूँ मैं, देखो यहाँ पे if n equal to zero है तो रिटर्न करा जाएंगे। तो कैसे होगा ये, अब अब यहाँ पे ये बेस केस क्या होता है पहले तो ये समझना होगा आपको। बेस केस का मतलब होता है कि जहाँ पे जाके हमारा प्रोग्राम क्या हो, अपना रिकर्सिव कॉल करना रुक जाए, यानी कि recursion का कॉलिंग जो है बंद हो जाए। क्यों? क्योंकि अब मान लो वहीं तो कहीं ना कहीं तो हमें recursion को रोकना है ना, रिकर्सिव कॉल को रोकना है ना, नहीं तो स्टैक ओवरफ्लो होता है, ये हम लोग जानते हैं java में। java में जब भी आप बेस केस नहीं क्रिएट करोगे, कोई कंडीशन नहीं लगाओगे, तो क्या होता जाएगा, ये इन्फिनाइट टाइम्स जो है ये recursion का कॉलिंग होते जाएगा, कभी रुकेगा ही नहीं, तो हमें पता ही नहीं चलेगा कब रुकना है। तो स्टैक ओवरफ्लो होता है java में, ये प्रॉब्लम होता है। तो हम बेस केस क्रिएट करेंगे। बेस केस अब क्या क्रिएट करेंगे, मान लो हमारे पास फाइव का factorial निकालना है तो क्या आएगा, five into four into three into two into one. तो वन तक हम लोग जाएंगे। अगर मान लो मैं यहाँ पे जीरो से मल्टीप्लाई कर दूं, यानी कि वन के आगे, वन के आगे भी जाऊं, जीरो पे पहुंचूं, तो जीरो पे पहुंचेंगे तो तब तो पूरा जीरो हो जाएगा। तो जीरो हमारा एक बेस केस का कंडीशन बनेगा कि जब हमारा एन की वैल्यू जीरो हो जाए तो भैया रिटर्न कर जाओ वन लेके, क्योंकि अगर जब जीरो होगा तो वन अगर रिटर्न करा दें तो यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वन से किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करने पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो हम लोग जब भी बेस केस पे पहुंचेंगे, यानी कि एन इक्वल टू जब हमारा जीरो हो जाएगा तो रिटर्न करा रहे हैं वन को। ओके, अब ये करने के बाद बेस केस क्यों क्रिएट किया जाता है, समझ में आया कि हमारा प्रोग्राम जो है कहीं ना कहीं जाके रुकना है, कॉलिंग कहीं पे रुकेगा, तो रिकर्सिव कॉल को रोकने के लिए अपना बेस केस क्रिएट करा रहा हूँ। स्टैक ओवरफ्लो से बचना होता है हमें, तो यहाँ पे बेस केस क्रिएट कराया। अब हमें लाना क्या है, factorial निकालना। factorial का मतलब क्या होता है, अगर हमें एन का factorial निकालना है तो क्या करना है, n into n minus one.
फिर एन माइनस टू, फिर एन माइनस थ्री, ऐसे ही, और कहाँ तक जाएंगे, वन तक चलेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, रिटर्न करा रहा हूँ n into fact of n minus one. अब इस ये काम कैसे करेगा ये समझो, n into fact of n minus one का मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हुआ, बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है कि पहले बार में अगर मुझे मान लो कि फाइव का factorial निकालना है, फाइव का factorial निकालना है तो क्या हो जाएगा कि हम लोग यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे एन की वैल्यू फाइव लेंगे, अपने मेन मेथड में कॉल कराएंगे फैक्ट को एन की वैल्यू फाइव लेके। तो यहाँ पे आऊँगा मैं, सबसे पहले कॉलिंग हो रहा है तो फैक्ट में आया, फैक्ट में आने के बाद मैं क्या करूँगा, बेस केस चेक करूँगा, अभी एन हमारा फाइव है, जीरो नहीं है, तो आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे इस लाइन में आएंगे। अब इस लाइन में आने के बाद क्या काम करना है, n into fact of n minus one, यानी कि n into factorial of four हो जाएगा, फोर को फैक्ट ऑफ फोर को कॉल कराएंगे, यानी कि फाइव इंटू फैक्ट फोर हो जाएगा, फैक्ट फोर। अब फैक्ट फोर यहाँ पे क्या है, फैक्ट फोर हमारा क्या है, इसका कॉलिंग हो रहा है, यानी कि अब ये फैक्ट को हम लोग कॉल, यहाँ पे कॉलिंग हो रही है ना, रिकर्सिव कॉल हो रहा है, तो हम लोग वापस इस फैक्ट में जाएंगे। अब यहाँ पे एन की वैल्यू फोर लेके जा रहे हैं हम लोग, एन की वैल्यू फोर लेके, क्योंकि यहाँ पे क्या हो गया, फोर हो चुका है। अब यहाँ पे जब हम लोगों ने वन माइनस किया फाइव से, तो, तो यहाँ पे एन की वैल्यू फोर लेके आप पहुंचे, फिर बेस केस चेक किया, अभी जीरो नहीं है, फिर यहाँ पे आएंगे, क्यों, रिकर्सिव कॉल हो रहा है तो बार बार ये काम करना होगा जब तक कि हमारा बेस केस में कंडीशन को मैच नहीं करा देते हैं। तो अब क्या होगा यहाँ पे n into fact of n minus one, अब हमारा इस फैक्ट में एन क्या है, फोर है, तो four into fact of n minus one हो जाएगा। अब fact of n minus one यानी कि फोर माइनस वन यानी कि फैक्ट थ्री, तो फैक्ट थ्री। इसी तरीके से अब क्या हो जाएगा, ये थ्री, अब एन की वैल्यू थ्री हो चुकी है इस बार। अब ये थ्री लेके मैं वापस यहाँ पे जाऊंगा, यहाँ पे जाने के बाद मैं क्या करूँगा, फिर से चेक करूँगा थ्री हमारा क्या जीरो की इक्वल है, यहाँ पे एन जीरो नहीं है अभी क्योंकि एन इक्वल टू थ्री है। फिर हमारा बेस केस सेटिस्फाई नहीं हुआ, आगे बढ़ो, यहाँ पे आएंगे, n into fact of n minus one करना है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, three into fact of two हो जाएगा क्योंकि एन माइनस वन करेंगे थ्री माइनस वन टू। इसी तरीके से अगले बार फिर से हम लोग ये एन की वैल्यू टू लेके वापस इस फंक्शन कॉल करा रहे हैं, तो यहाँ पे फिर बेस केस चेक करा, अभी जीरो नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे two into fact of one, क्योंकि n minus one two two minus one क्या हो जाएगा, फैक्ट ऑफ वन हो जाएगा। तो ये हमारा फैक्ट ऑफ वन का कॉल। अब फैक्ट ऑफ वन को लेके जा रहे हैं यहाँ पे, तो फैक्ट ऑफ वन को ले जाने के बाद क्या हो जाएगा, यहाँ पे वापस हम लोग यहाँ पे आएंगे वन इंटू, अब यहाँ पे fact of one minus one हो जाएगा अगली बार में, क्योंकि one into fact of one minus one, तो क्या हो जाएगा फैक्ट ऑफ जीरो। तो फैक्ट ऑफ जीरो का मतलब क्या हो गया, फैक्ट ऑफ जीरो का मतलब एन इक्वल टू जीरो। अब यहाँ पे वापस गए एन इक्वल टू जीरो, यहाँ पे हमारा बेस केस था, तो base case n equal to zero पे क्या रिटर्न कराना था, वन रिटर्न कराना था, तो यहाँ पे हमारा फैक्ट ऑफ जीरो में वन आ जाएगा यहाँ पे। तो ये क्या आ जाएगा वन इंटू वन। अब ये वन इंटू वन जो है यहाँ इस फैक्ट वन में जाएगा, क्योंकि ये सारा फैक्ट टू के अंदर फैक्ट वन काम कर रहा है, फैक्ट वन के अंदर फैक्ट जीरो काम कर रहा है। तो ये यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये वाला जो है ये वन इंटू वन वन, ये वन आएगा फैक्ट वन में। अब ये वन इंटू टू क्या आ जाएगा टू, अब ये टू कहाँ पे जाएगा फैक्ट टू में, तो थ्री टू जा सिक्स। अब सिक्स इंटू फोर यहाँ पे जाएगा क्योंकि सिक्स यहाँ पे और ये फोर ट्वेंटी फोर हो जाएगा। अब ये ट्वेंटी फोर कहाँ जाएगा फैक्ट फोर में, क्योंकि फैक्ट फोर में ये सारा कुछ हो रहा था, तो ट्वेंटी फोर फैक्ट फोर में गया। अब यहाँ पे ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे फाइव में तो वन ट्वेंटी आएगा। तो कुछ इस तरीके से लॉजिक हमारा काम करते हैं factorial का, और वन, वन ट्वेंटी हमारा फैक्ट का फाइव का factorial आ जाएगा। तो इसको अगर मैं java के सिंटेक्स, सिंटेक्स में बात करूँ, क्योंकि ये तो अभी हम लोग ने समझा कि कैसे काम होता है, ये कैसे लॉजिक बिल्ड किया जाता है।
अब देखते हैं कि जावा में ये कैसे हम लोग लिखेंगे इस प्रोग्राम को, क्योंकि मैं यहाँ पे जावा की बात करूँ तो सबसे पहले मैं अपना पैकेज बना लिया factorial नाम से। उसके बाद मैं इंपोर्ट करा देता हूँ स्कैनर क्लास। आप नहीं भी कराना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप चाहो तो factorial को यहाँ पे मैं ऐसे लिख देता हूँ, हमेशा मेरे को आदत हो चुकी है कि मैं स्कैनर क्लास को ऑलरेडी मैं लिख लेता हूँ, कोई कहीं भी अगर मान लो यूज करना हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप नहीं भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, factorial नाम का क्लास बना लिया हूँ। क्लास का नेम हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, आगे देखो, पब्लिक स्टैटिक अपना एक फैक्ट नाम का, मैं जैसे ऊपर बताया कि फैक्ट नाम का एक फंक्शन बना रहा हूँ, मेथड बना रहा हूँ, और ये रिटर्न टाइप क्या है इसका, इंटीजर है रिटर्न टाइप, ये कुछ नहीं है, ये डॉट कुछ नहीं कटा हुआ है, है ना। अब इस फैक्ट नाम के मेथड में मैं इंटीजर एन नाम का पैरामीटर पास करा रहा हूँ, जो आपको मैं ऊपर बताया था, है ना। बेस केस वैसे ही क्रिएट करूँगा ऐसे कुछ उस तरीके से कि एन अगर जीरो हो जाए तो वन रिटर्न कर देना है। उसके बाद अब यहाँ पे एल्स बना दिया हूँ, आप एल्स नहीं भी लिखोगे तो ऑलरेडी समझ जाएगा जावा कि एल्स हो रही है, क्योंकि इसकी बात हो चुकी है। तो, तो यहाँ पे एल्स में मैं रिटर्न करा रहा हूँ n into fact of n minus one. ये करने के बाद अब अगला काम क्या है कि हम लोग अपने मेन मेथड को, मेन मेथड के अंदर इस फैक्ट नाम के जो मेथड है इसको कॉल कराएंगे। कैसे कराएंगे, यहाँ पे देखो, अगर हमें निकालना है factorial ऑफ टेन, टेन का factorial निकालना है तो यहाँ पे पहले तो मेन मेथड क्रिएट करूँगा, फिर मैं ये जो factorial जो ये जो हमारा फैक्ट नाम का मेथड था, तो ये फैक्ट नाम के मेथड में मैं अगर हमें टेन का factorial निकालना है तो एन की वैल्यू टेन रखा और टेन रख के अपने मेथड को कॉल करा दिया। मेथड यानी कि फैक्ट, फैक्ट मेथड बनाया था, फंक्शन का नाम फैक्ट है तो उसे कॉल कराया। तो यहाँ पे जो भी इसकी आउटपुट आएगी, जो भी वैल्यू आएगी, मैं उसे एक इंटीजर factorial नाम के वेरिएबल में स्टोर करा रहा हूँ। क्यों करा रहा हूँ, क्योंकि जो भी वैल्यू आएगी factorial की वो इंटीजर वैल्यू ही आएगी, है ना। तो मैं इंटीजर factorial नाम का ये जो वेरिएबल है इसके अंदर ये आउटपुट इस मेथड को कॉल करने के बाद जो आएगा, जो भी आउटपुट आएगा, जैसे फाइव का क्या आया था वन ट्वेंटी, तो यहाँ पे वन ट्वेंटी आएगा, टेन का जो भी होगा वो आएगा। तो यहाँ पे मैं स्टोर करा रहा हूँ। इसके बाद मैं क्या करा रहा हूँ, इसके बाद मैं इस वैल्यू को factorial जो यहाँ पे लिया हूँ, जो हमारा आउटपुट आएगा उसे मैं प्रिंट करा रहा हूँ। तो कुछ इस तरीके से जावा का सिंटेक्स काम करता है, आप चाहो तो एक बार मैं देख सकते हो। ये इस तरीके से आपको ये प्रोग्राम लिखना होता है recursion का यूज करके। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि कैसे काम करता है factorial का प्रोग्राम, कैसे लिखा जाता है recursion का यूज करके। बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा होगा आपको। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। आने वाले वीडियोस में और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स को करेंगे जो आपको और ज़्यादा हेल्प करेगा recursion के कॉन्सेप्ट को समझने में, साथ ही साथ लॉजिक बिल्डिंग करने में। Thank you for watching this video, till then bye.